आज मार्केट में इतने सारे गाड़ियों के ऑप्शन है कि हमें समझ में नहीं आता है आखिर में कौन सी गाड़ी खरीदे, क्योंकि इतने ऑप्शंस हो गए। अगर आप भी उनमें से एक है तो ये वीडियो आप ही के लिए बनाया गया है, क्योंकि यहाँ पे आज मैं आपको बताने वाला हूँ Top 5 Cars जो आपको लेने चाहिए 10 लाख रुपए के अंदर। तो पहली गाड़ी जो मैं लिस्ट में आपको रेकमेंड करने वाला हूँ वो ऐसे नहीं कि नंबर 1 गाड़ी वही है, बट ये 5 गाड़ियों में से एक गाड़ी है और वो है टाटा मोटर्स की अल्ट्रोज़। अब अल्ट्रोज़ एक ही हैचबैक है जो इन सब में से मैं आपको रेकमेंड कर रहा हूं और उसके बहुत सारे कारण। सबसे पहला तो सेफ्टी में कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं किया गया, गाड़ी अच्छी खासी सेफ्टी के साथ आती है, 5 स्टार रेटिंग के साथ आती है और साथ ही में कहीं पे भी आपको क्वालिटी में, प्रीमियमनेस में कहीं पे भी मिस आउट नहीं लगेगा इस गाड़ी के। एंड सेकंड थिंग है, इसमें आपके पास सारे इंजन ऑप्शंस अवेलेबल है। तो पेट्रोल चाहिए, सीएनजी चाहिए, टर्बो पेट्रोल चाहिए या फिर इवन डीजल चाहिए, तो ये एक ही गाड़ी है आज इंडिया में 10 लाख रुपए के अंदर। इवन अगर आप पेट्रोल ऑटोमेटिक्स देखते हैं तो उसमें आपको डीसीए यानी कि ड्यूल क्लच ट्रांसमिशन वाली टेक्नोलॉजी देते हैं, वरना बाकी की सारी गाड़ियां जो है आपको केवल एएमटी के साथ ही अवेलेबल कराई गई है। सो ये इसका मेजर स्टैंडिंग पॉइंट है। एंड प्लस इसमें फीचर्स वगैरह की भी कोई कमी नहीं है, 5 लोग आराम से बैठ के जा सकते हैं बिना किसी कॉम्प्रोमाइज के। बूट स्पेस भी गाड़ी की बड़ी है। सो ओवरऑल एक काफ़ी अच्छा पैकेज बन जाता है आपके लिए टू कंसिडर। वैसे अल्ट्रोज़ पे हमने काफ़ी सारे वीडियोस बनाए हैं, 15,000 किलोमीटर, 7,500 किलोमीटर चाहिए, मैं आपके लिए लिंक्स छोड़ सकता हूँ in the I button also. अब दूसरी गाड़ी जो कैटेगरी में रेकमेंड करने वाला हूँ, इस प्राइस में ज़्यादा रेकमेंड करने वाला हूँ, वो एक माइक्रो एसयूवी उसे कहते हैं। अब एसयूवी बोलना चाहिए नहीं, is a different story, but उसे टर्म किया गया है एज माइक्रो एसयूवी और ये है Hyundai की एक्सटर। अब एक्सटर जो है एक बहुत ही बढ़िया प्रोपोजिशन आपके लिए मार्केट में बन जाता है, क्योंकि ये in terms of features, power, सब कुछ एक अच्छा मिक्स आपको ऑफर करता है। ये एक ही इंजन के साथ अवेलेबल है, पेट्रोल वाली 1.2 लीटर, तो ये मैनुअल एंड एएमटी के साथ आती है और वहीं पे इसमें सीएनजी भी ऑफर किया गया है जो केवल मैनुअल में अवेलेबल कराया गया है। अब ओवरऑल अगर आप एक्सटर को देखते हैं तो इसमें आपको वैल्यू प्रोपोजिशन काफ़ी बढ़िया दिया गया है और Hyundai अगर आप देखोगे तो वो कोशिश कर रहा है कि जो आई टेन ले रहा है वो एक अपग्रेड ले ले टुवर्ड्स एक्सटर, क्योंकि एक्सटर जो है आई टेन पे ही बनाई गई है, उससे थोड़ी ज़्यादा ऊंची है, प्लस आई टेन से थोड़ी ज़्यादा बड़ी है in terms of rear seat space, overall boot space भी इसकी काफ़ी अच्छी है एंड ग्राउंड क्लियरेंस आई टेन से काफ़ी ज़्यादा हो जाता है। वैसे Hyundai ने एक्सटर पे क्रैश टेस्ट रेटिंग नहीं किया गया टेस्ट, लेकिन Hyundai क्लेम करता है कि इस गाड़ी में उनको 4 या 5 स्टार इजीली आ जाएंगे। और एक्सटर आपको काफी सारे फीचर्स भी ऑफर करती है, जैसे बड़ी टच स्क्रीन हो गई, डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर हो गया, सनरूफ हो गया, वायरलेस चार्जिंग पैड हो गया, टाइप सी चार्जिंग पोर्ट हो गया। तो ये सारे कारणों की वजह से एक्सटर एक बहुत अच्छा प्रोपोजिशन है आपके लिए कंसिडर करने को। तीसरी गाड़ी अगेन एक गाड़ी है जो कंपीट करती है विद द एक्सटर इटसेल्फ और वो है टाटा मोटर्स की पंच। अब ये ओवरऑल एक बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है अगर आप मुझसे पूछोगे, क्योंकि ये एकमात्र ऐसी गाड़ी है जो 5 स्टार रेटिंग के साथ आई है in this small size of SUVs.
और ये आपको ना केवल पेट्रोल में अवेलेबल है बल्कि सीएनजी में भी आती है। तो इसमें आपको पेट्रोल मैनुअल एंड एएमटी के साथ आता है और सीएनजी केवल मैनुअल में ही फिलहाल अवेलेबल कराया गया है। अब इसके सीएनजी की अच्छी बात यह है कि आपको बूट स्पेस यहाँ ज़्यादा मिल जाती है क्योंकि आपको टू सिलेंडर टेक्नोलॉजी यूज़ किया गया। सेम स्टोरी एक्चुअली अल्ट्रॉस के लिए भी किया गया, इस वजह से आपको अच्छी खासी बूट स्पेस इस गाड़ी में मिल जाती है। तो पंच भी आपको एक्सटर की तरह काफ़ी सारे फीचर्स देती है, सनरूफ हो गया, पुश स्टार्ट स्टॉप हो गया, डिसेंट इनफ स्क्रीन साइज हो गया, हार्मन के स्पीकर्स आते हैं जो बहुत अच्छा ऑडियो क्वालिटी प्ले करते हैं एंड ओवरऑल ये भी एक काफी बढ़िया पैकेज आपके लिए बन जाता है। चौथी गाड़ी जो ये कैटेगरी में आपको बोलने वाला हूं is actually the Fronx and Baleno दोनों बैठते हैं, बट इनकी जो प्राइसिंग अंडर 10 लाख वेरिएंट्स है। तो फ्रॉन्क्स के अगर आप डेल्टा के अंदर वाले वेरिएंट्स देखते हो तो ये काफी अच्छी वैल्यू प्रोपोजिशन आपके बन जाते हैं एंड इनफैक्ट ये अगर आप मुझसे पूछो तो बलेनो से ज्यादा बेटर चॉइस बन जाती है आपके लिए टू कंसिडर। थोड़ा ग्राउंड क्लियरेंस बढ़ जाता है, थोड़ी ज्यादा स्पोर्टी लगती है गाड़ी। अब बलेनो में या फ्रॉन्क्स में एक चीज खास ये है कि रियर सीट पे आपके पास जगह बहुत ज्यादा है और ये one of the most spacious cars है अगर आप इस कैटेगरी को कंसिडर करते हैं। एंड ओवरऑल जो इसकी पेट्रोल इंजन है वो अच्छा खासा पावर भी देती है माइलेज को बिना कॉम्प्रोमाइज किए। ओवरऑल बलेनो एंड फ्रॉन्क्स आपको काफी सारे फीचर्स भी ऑफर करते हैं, 360 कैमरा, हेड्स अप डिस्प्ले, आप फीचर्स के नाम बोलो आपको मोस्टली काफी सारी चीजें मिल जाएगी। और बलेनो के कोई कोई वेरिएंट्स 10 से 11 लाख तक भी चले जाते हैं अगर मैं top of the line alpha variant की बात कर लूँ, ग्यारह साढ़े ग्यारह तक मैक्सिमम जाता है, लेकिन फिर भी ये आपको बहुत अच्छा चॉइस है। अब बलेनो में एक डिसएडवांटेज ये आता है कि ओवरऑल इसकी सेफ्टी एग्जैक्टली कैसी है वो हमें नहीं पता है, क्योंकि सेफ्टी फीचर्स तो इस गाड़ी में सारे आ जाते हैं, लेकिन एग्जैक्टली कैसा है it's difficult for us to comment right now. हाँ, ये है कि जो ग्लोबल मार्केट में बलेनो बेची जाती थी प्री फेसलिफ्ट, उसको 3 स्टार मिले थे आउट ऑफ 5। अब पांचवी गाड़ी ये कैटेगरी में जो आ जाती है is from Nissan which is the Magnite. ये एक बहुत ही बढ़िया प्रोपोजिशन है आपके लिए आज कंसिडर करने को, क्योंकि इसमें आपको 1 लीटर का non turbo and turbo petrol दोनों इंजन ऑफर किए गए, जो आपको डिसेंट इनफ परफॉर्मेंस देते हैं। नॉन टर्बो एंड टर्बो आपको बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस एंड माइलेज भी देता है। अब मैग्नाइट की खासियत है कि गाड़ी में स्पेस बहुत ज़्यादा है, ओवरऑल फीचर्स भी डिसेंट इनफ देता है फॉर द प्राइस, और साथ में एक बड़े साइज की गाड़ी का फील आपको देता है at a much lesser price. तो इस वजह से ये आपके लिए एक अच्छा पैकेज बन जाएगा। मैग्नाइट को 4 स्टार रेटिंग भी मिली है एशियन एनकैप, आसियान एनकैप उसको कहते हैं, तो इस वजह से ये आपके लिए सेफ्टी के मामले में भी कहीं पे भी कॉम्प्रोमाइज नहीं किया गया। ओवरऑल मैग्नाइट एक बहुत ही वेल राउंडेड पैकेज है एंड मेरे हिसाब से ये 5 गाड़ियों को आपको डेफिनेटली कंसिडर करना चाहिए अगर आप कंफ्यूज है in ten lakh rupees which car to buy. लेकिन अगर आप अभी भी नहीं समझ में आ रहा है आपको क्या लूँ, कहीं ना कहीं मैं गलत गाड़ी ले लूंगा ऐसा आपका थॉट जा रहा है, तो इन दैट केस मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप मुझसे, ज़्यादा मुझसे नहीं, मेरी टीम ऑफ एक्सपर्ट से फ़ोन कॉल पे जुड़ के अपने सारे डाउट्स को क्लैरिफाई कर सकते हो। अब आपको करना क्या है, चले जाइए motoroctane dot com slash car hyphen consultancy, वहां जाके अपने कुछ डिटेल्स फिलअप कीजिए, कॉल टाइम बुक कीजिए एक एक्सपर्ट के साथ। So what I recommend is do that, and साथ ही में motor octane को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसके बाद वाले वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ top five cars under fifteen lakh rupees. तो अगर आपका बजट बढ़ा सकते हो तो वो वीडियो डेफिनेटली देख लो, जिससे आपको कंप्लीट क्लैरिटी वहां मिल सके। साथ ही में motor octane को सब्सक्राइब कर लो ताकि आपको पता चल सके कि वो वीडियो कब लाइव गया, तो उसके लिए नोटिफिकेशंस को भी एक्टिवेट कर दो, क्योंकि आज हमने इतने सारे वीडियोस या इतने चैनल्स को सब्सक्राइब किया हुआ है, तो इस वजह से YouTube हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको नहीं भेजेगा अनलेस आप नोटिफिकेशंस को सब्सक्राइब करते हो। So that's all we have for right now guys. मिलेंगे कल फिर से एक नए वीडियो के साथ। Take care, love you all, bye.